फ्रेंड्स ये देखो, मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको गला घटाना सिखाया था V Neck का। अब मैं इसमें फंदे उठा के आपको दो सिलाइयों पे V Neck का गला बुनना बताऊंगी और ऊपर से सुई से बंद करना। ये देखो, मैं इधर से फंदे उठाने शुरू कर रही हूँ। मेरा इधर वाला ये हाथ चलता तो मैं इधर से उठाऊंगी। कुछ का मान लो इधर से हाथ चलता है, ये मैंने दस नंबर की बड़ी सिलाइयाँ ली हैं, तो सबसे पहले अगर इधर से आपने फंदे उठाने हैं तो ये फंदे इस सिलाई पे डालना, बड़ी सिलाई पे, फिर यहाँ से फंदे उठाने शुरू करना, यहाँ से फिर उठाते हुए इधर लेके आना। मैं इधर से शुरू कर रही हूँ क्योंकि मेरा यही हाथ चलता है। इसमें मैं सत्तर और पिचहत्तर के बीच में फंदे उठाऊंगी क्योंकि हमें सुई से बंद करना है। जब हम सुई से गला बंद करेंगे उसमें पंद्रह बीस फंदे ज़्यादा उठते हैं। फंदे उठाने मैंने पहले भी आपको बता रखे हैं, क्रोशिए से भी मैंने बता रखे हैं। अब दोबारा फिर मैं आपको बताती हूँ। ये देखो फ्रेंड्स, यहाँ से हम लेंगे, ये हमारा फंदा है, इससे आगे से यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे उठाने। ये हमने धागा ले लिया। कई बार ऐसा होता है फ्रेंड्स, हमारे एक तरफ ज़्यादा फंदे उठ जाते हैं, एक तरफ कम। जब हम पहली सिलाई बुनेंगे तो उसमें से हम फंदे नीचे से उठा लेंगे और दोनों तरफ पूरे कर लेंगे। देखो फंदे उठाते वक्त कई बार ये गैप ज़्यादा रह जाता है, तो इसमें से हम पहली सिलाई में फंदे उठा सकते हैं ताकि हमारे दोनों तरफ पूरे हो जाएं। और पीछे के फंदे जो हमने ये छोड़ रखे हैं ये एज it is रखने हैं। अब मैं फंदे पूरे उठा लेती हूँ दोनों तरफ के, उसके बाद आपको बताऊंगी कि मैंने कित कितने फंदे उठे हैं मेरे। फ्रेंड्स ये देखो, मैंने इधर दोनों तरफ के पिचहत्तर पिचहत्तर फंदे उठा लिए, डेढ़ सौ फंदे। और ये जो यहाँ जो गैप था, यहाँ मैंने तीन फंदे उठाए हैं, यहाँ मैंने धागा तोड़ दिया है। अब ये मेरे पीछे के फंदे हैं, ये मैं बगैर बुने हुए इस सिलाई पे उतारूंगी। ये देखो मेरे पीछे के अड़तालीस फंदे हैं, एक सौ पचास फंदे मैंने उठाए हैं। ये देखो हमारे सारे फंदे एक सिलाई पे आ गए हैं।
अब हम यहाँ से धागा लगाएंगे दोबारा। और नीचे देखो हमारा एक उल्टा एक सीधे का बॉर्डर है, इसी से हम गला बुनेंगे। मैं उल-, पांच सिलाइयाँ उतारूंगी पहले, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि कैसे बॉर्डर बुनेगा। पहला सीधा फंदा लिया मैंने, धागा लगाया, ये धागे की गांठ लगा लो यहाँ, धागा आगे किया, उल्टा सीधा, यही बॉर्डर बुनना है, ये एक उल्टे एक सीधे का। यहाँ गले के ये जो घटाई करनी है मेरे को, यहाँ, यहाँ आ जाऊंगी तब मैं आपको इस सिलाई में बताऊंगी। ये हमें पांच सिलाइयाँ उतारनी है। ये सिलाई जब वहाँ आ जाएगी तब मैं आपको एक बार गला घटाना बताऊंगी। ये देखो फ्रेंड्स, हमारी यहाँ तक सिलाई पूरी हो गई है। अब यहाँ हम गले का फंदा पे घटाने पे आ गए हैं। अब गले का फंदा घटाएंगे, एक फंदा इधर से लेंगे, एक ये बीच वाला, एक इधर से। ये बीच वाला हो इधर से एक हो जाएगा, ये बीच वाला हो गया और ये एक इधर वाला हो गया। ये देखो हमारी उल्टी सिलाई है, ये उल्टी में भी घटेगा और सीधी में भी घटेगा, दोनों तरफ घटेगा। देखो उल्टी सिलाई में हम अपनी तरफ करके घटा रहे हैं ये फंदे। ये थोड़े फंदे उठा रखे हैं इसलिए थोड़ी पहली सिलाई में दिक्कत आ रही है, आगे नहीं आएगी ये दिक्कत। ये फंदा मैं उतार के ले रही हूँ। अब ये मैं पीछे का फंदा उठाऊंगी। पहली सिलाई में थोड़ी समस्या आ रही है। ये पीछे का फंदा मैं घटाने के बाद उठाती हूँ। ये आगे पीछे का दो का एक कर दिया। अब मैं ये बीच का फंदा उठा लेती हूँ, आगे से ये ठीक चल पड़ेगा। ये उठ गया बीच का फंदा फ्रेंड्स। ये आगे दो फंदे। अब जो बुन-, जो फंदा हमने उठाया है तो पीछे वाला फंदा उसके ऊपर से उतार देंगे। ये, ये देखो, ये हमारा सेफ्टी पिन वाला फंदा आ गया। अब ये मैं इसमें सेफ्टी पिन लगा देती हूँ। हर बार सेफ्टी पिन लगाना ताकि आपको ध्यान रहे। अब मैं ये आगे की सिलाई उतार लेती हूँ। एक बार फिर आपको सीधी तरफ से फिर मैं आपको ये फंदा घटाना बताऊंगी। ये हमारा धागा आगे है फ्रेंड्स इधर, तो हम पीछे करके बॉर्डर बना लेंगे।
मैं सिलाई उतार लेती हूँ, यहाँ आएंगे सीधी सिलाई में, तब मैं आपको बताऊंगी। फ्रेंड्स ये देखो हमारा गले का फंदा फिर आ गया है और ये हमारा सीधी तरफ का हिस्सा है। तो मैं अब आपको सीधी तरफ घटाना और बता रही हूँ। इसमें से सेफ्टी पिन निकाल लेते हैं। ये इससे एक आगे का बगैर बुना हुआ और एक पीछे का लेंगे। पिछली तरफ हमने जब उल्टी तरफ घटाया तो हमने दोनों अपने ऐसे अपनी तरफ करके घटाया था। हम्म? अब हम ऐसे करेंगे, पिछली तरफ से दोनों उठाएंगे। ये सीधी तरफ जब हम आएंगे तो पिछली तरफ से दोनों उठाएंगे। दो का एक कर दिया। ये हमारा गले वाला फंदा है, इसको मैं यहाँ ले आई। गले वाले फंदे को उठाया और जो फंदा बुन रखा है इसके ऊपर से उतार दिया। अब ये हमारा अगला फंदा सीधा है तो सीधा ही उतारेंगे। ये फ्रेंड्स मैं इसमें सेफ्टी पिन लगा देती हूँ। ये मेरी दूसरी सिलाई है, मैं तीन सिलाई और उतारूंगी, उसके बाद आगे का आपको बताऊंगी। फ्रेंड्स ये देखो हमारी पांच सिलाइयाँ पूरी हो गई हैं। अब ये हम सीधी तरफ आ गए हैं। अब इधर देखो थोड़ा चेंज होगा क्योंकि हमें सुई से बंद करना है ये गला, तो इसमें ये देखो ये हमारा उल्टा फंदा है, ये उल्टा ही हम बुन के उतार लेते हैं। धागा पीछे, ये फंदा बगैर बुना हुआ उतार लिया, फिर धागा आगे कर लिया, फिर फंदा बुन के फिर पीछे बगैर बुना हुआ। पूरी सिलाई ऐसे ही उतरेगी। ये पूरी सिलाई ऐसे ही उतरेगी फ्रेंड्स। और जो बीच में हम ये फंदा घटाते हैं ये उसी तरह घटेगा, इसमें कोई चेंज नहीं होगा, एक इधर से लेके एक इधर से लेके। ये पूरी सिलाई उतारने के बाद अगली सिलाई कैसे उतरेगी मैं बताऊंगी। ये हम छह सिलाइयाँ उतारेंगे।
ये फ्रेंड्स हमारी पहली सिलाई पूरी हो गई। देखो इसका लास्ट वाला फंदा बुन के उतरा है इधर। ये जो हमारा पहला फंदा है, ये देखो ये फंदे आपको दिखेंगे, एक पीछे दिखेगा एक आगे दिखेगा। जो आगे वाला है वो बुन के उतरा हुआ है उस तरफ, तो इसको हम बगैर बुना उतारेंगे। ये अभी हमने बुन के उतारा था ना इधर, इधर हम इसको बगैर बुना हुआ उतारेंगे। ये हो गया सीधा फंदा है। अब हम इसको आगे ले आएंगे। ये देखो ये पीछे फंदा दिख रहा है ना, जो ये हमने फंदा पिछली सिलाई में बगैर बुना हुआ उतारा था, अब हम इसको बुन के उतारेंगे। पीछे धागा, ये फंदा आगे है, इसको बगैर बुना हुआ धागा आगे। ये देखो अलग से फंदा दिखेगा बगैर बुना हुआ, ये पीछे वाला धागा पीछे, ये देखो ये आगे दिख रहा है, ये पीछे फंदा दिख रहा है, ये आगे, आगे वाला फंदा बगैर बुना हुआ धागा आगे। अब ये देखो ये बुन के, ये मेरी दूसरी सिलाई है। चार सिलाई और मैं उतारूंगी। चार सिलाई और उतार के फिर मैं आगे आपको गला बंद करना बताऊंगी। ये देखो फ्रेंड्स हमारी छह सिलाइयाँ पूरी हो गई हैं। छह सिलाइयाँ पूरी होने के बाद सीधे वाला भाग आगे आ गया है, ये ध्यान रखना। जब भी हम सुई से सिलाई करेंगे गले की तो ये सीधे भाग से ही हम शुरू करेंगे। ये देखो एक में तो सिलाई में मैंने फंदे उठ, उठाए थे, फिर मैंने पांच सिलाइयाँ उतारी थी, उसके बाद मैंने एक बुनके और एक बगैर बुना हुआ जो छह सिलाइयाँ उतारी हैं इसकी। अब मैं आपको सुई से ये बंद करना बता रही हूँ। सुई देखो, ये हमारी स्वेटर सिलने वाली सुई है, यही लेना। अब सिलने के लिए हम इस गोले से धागा काट रहे हैं, जिससे हम ये गले की सिलाई करेंगे सुई में धागा डाल के। ये अंदाजे से आप धागा काट लेना, एक डेढ़ मीटर बचेगा तो उस मोटा की सिलाई हो जाएगी इसमें। ये धागा काट लिया।
ये हमारे दूसरे फंदे में धागा है फ्रेंड्स। तो जो लास्ट वाला फंदा है इसको ऐसे उतार लो। अब इधर देखो, इसी धा इसी में से दोबारा ऐसे निकाल लो। अब ये फंदा उठाओ, ये ऊपर दिख रहा है ना, ये ये धागा पीछे वाला है, इसको ऐसे लेना फंदे को, ऐसे सीधा। हल्का खींच लेना। अब ये देखो इधर ये उठा हुआ फंदा है ना, इसको उठाओ, पीछे की तरफ से इसमें डाल लो। अब ये पीछे का फंदा आ गया है, इधर आ जाओ, ये रहा, ये फंदा लिया पीछे की तरफ में, ये रहा, पीछे से आगे की तरफ। अब ये देखो ये फंदा, ये रहा। एक गले की सिलाई आप करोगे तो आपको पता चल जाएगा फ्रेंड्स कैसे धागा उठाना है। एक पहले बार सिलाई करोगे तो आपको थोड़ी दिक्कत आएगी। ये देखो अलग से धागा दिखेगा तब आप सिलाई करोगे।
ये फ्रेंड्स गले की सिलाई हो गई है। मैं थोड़ा सा इसको यहाँ टाँक देती हूँ। धागे को थोड़ा बीच से निकाल देना ताकि निकले ना। ये देखो फ्रेंड्स, हमारा गला बन गया है V Neck का। अब ये मोढ़ा सिलेंगे हम। इसको खोल के दोनों तरफ के फंदे मैं सिलाइयों में डाल लेती हूँ, फिर आपको मोढ़ा बंद करना बताऊंगी। ये देखो फ्रेंड्स, मैंने दोनों सिलाइयों में ये कंधे के फंदे डाल लिए हैं और इनका मुंह मैंने सिलाइयों का गले से दूसरी तरफ किया है ताकि इधर से हम मोढ़ा बंद करते लाएंगे तो साथ में जो ये हमारा गला खुला हुआ है तो इसकी भी सिलाई कर देंगे। अब तीसरी सिलाई से हम इसको बंद करेंगे। एक फंदा पिछली सिलाई से, एक आगे वाले से। ये दूसरा धागा लगा लिया हमने। मेरे पास इधर धागा नहीं है तो मैं नया धागा लगा रही हूँ। यहाँ मैं गांठ लगा देती हूँ। एक धागा, एक फंदा उतार, दो का एक कर दिया हमने। अब आगे फिर दो का एक पीछे से, एक आगे से। इधर हमारे पास दो फंदे हो गए हैं। पीछे वाले फंदे को हम उठा के ऊपर वाले, आगे वाले से ऊपर से उतार देंगे। अब फिर वही एक पिछला फंदा, एक आगे वाला, पीछे वाला फंदा उठाएंगे, आगे वाले के ऊपर से उतार देंगे। ऐसे पूरा मोढ़ा मैं बंद कर देती हूँ।
ये फ्रेंड्स हमारा मोढ़ा बंद हो गया है। अब ये सिलाई हमें करनी है, तो इतना धागा हमें बहुत होगा। ये धागा मैंने तोड़ के इस फंदे से निकाल देती हूँ। अब सुई से हम आगे इसको बंद कर देंगे। यहाँ अच्छे से पक्का काम करना फ्रेंड्स। अब इसको नीचे की तरफ निकाल देना धागे को। ये फ्रेंड्स हमारा गला पूरा हो गया है। अगली वीडियो में मैं आपको बाजू बुनना व इसकी Sweater Ki Silai बताऊंगी। फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends.